हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सत्ताईस वर्षीय पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। इनका बहुत सा नॉर्मल क्वेश्चन है कि इनका शादी विवाह का जीवन कैसा रहेगा, घर के योग हैं कि नहीं, घर बना पाऊँगा कि नहीं लाइफ में, और जॉब के विषय में। तो अभी ये गवर्नमेंट जॉब के लिए भी कहीं ना कहीं प्रयासरत हैं और ये कोई शायद प्राइवेट जॉब में भी हैं, ठीक है। तो ये चाह रहे हैं कि मेरी लाइफ सिक्योरिटी, इट मीन्स कि गवर्नमेंट जॉब के योग कब तक आ रहे हैं और फिर आगे का जीवन कैसा रहेगा और जो मेरे पाम पे नेगेटिव पॉजिटिव योग आ रहे हैं उसके विषय में आप चर्चा कर दीजिए। तो ये इनका कुल कुछ मूल क्वेश्चन हैं। तो आइए एक एक करके इनके पाम के माध्यम से देखते हैं। सबसे पहला चीज़ तो शादी विवाह का इनका जो मेन क्वेश्चन था। तो देखो, शादी के लिए बेसिकली मैं जो पर्सनली तीन ग्रह देखता हूँ। पहले आपका वेनस हो गया, सेकेंडरी जो कि दाम्पत्य जीवन के सुख का कारक है, सामाजिक जीवन के सुख का कारक है, आप कितने सामाजिक हो गए उसका कारक है। और सेकेंडरी मैं देखता हूँ जुपिटर को, ये आपकी वैल्यू मान सम्मान साथ साथ ये आपके भी वैवाहिक जीवन के सुख का कारक है। थर्ड कि आप कैसे इंसान हो, आप कैसे किस क्या किस अपने पारिवारिक जीवन को खूबसूरती किस खूबसूरती के साथ हैंडल करते हो, तो उन सब चीज़ों का कारक जुपिटर है और शुक्र है। तो जब ये दोनों प्लेनेट अच्छे कंडीशन में हो, अच्छे अवस्था में हो, तो इंसान का वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा बीतता है। और थर्ड मैं चंद्रमा को इसलिए देखता हूँ क्योंकि अगर ये दोनों स्ट्रांग हो गया, आप में शीतलता ही नहीं है, तो फिर वो शीतलता भी रहनी ज़रूरी है। आप कितने काम हो, आप कितने काम कामता से अपने जीवन को व्यतीत करते हो, या फिर कोई भी लाइफ में मुसीबतें आएँ जो आपके जीवन पर इंडिकेशंस वगैरह हैं कि आपके जीवन पर कोई मुसीबतें आएँ तो उसको आप कितने खूबसूरती के साथ हैंडल करते हो, उन सब चीज़ों का जो हम जायज़ा लेते हैं या फिर जो जज करते हैं या फिर आपके पाम से देखते हैं, वो हम चंद्र से देखते हैं। तो इनका चंद्र मीडियम अवस्था में है, ठीक है। तो ये तीनों जब प्लैनेट इनके बैलेंस्ड अवस्था में, तो इनका वैवाहिक जीवन का जो सुख है वो काफ़ी अच्छा रहेगा, उनका वैवाहिक जीवन का जो लाइफ है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। उसके बाद इनका जुपिटर देखो आप, तो जुपिटर में यहाँ से दबाव है, थोड़ा डिले करवाएगा शादी विवाह में, तो डिले हो सकती है क्योंकि जुपिटर चंद्रमा थोड़ी सी अनबैलेंस अवस्था में दिख रही है कि ये मीडियम में है, यहाँ से भी थोड़ी सी कम बैलेंस्ड है, तो ये थोड़ी सी डिले करवाएगा। इनकी शादी जो होगी वो लेट हो सकती है तीस वर्ष की आयु के अराउंड। सेकेंड क्वेश्चन था घर, घर बना पाऊँगा। देखो आपका पाम साफ सुथरा है और साफ सुथरा पाम रहने के बाद इंसान के जीवन में जो तकलीफ़ों की जो परसेंटेज है वो थोड़ी कम होती है, ठीक है। इट मीन्स कि इंसान की काम जो है ईजी वे में हो जाती है, उतनी कोई दिक्कत नहीं होती। हाँ, और ग्रहों में स्ट्रेंथ भी होनी ज़रूरी है। तो मेन प्रॉपर्टी के लिए जो इंडिकेशन है, पहले तो आपका मंगल आपका ठीक आपके पाम पर बहुत ही अच्छा है। थर्ड आपके पाम पे कुछ प्रॉपर्टी के योग बन रहे हैं, ये आप देखो, ये यहाँ से एक ट्रायंगल आकृति फील होगी, यहाँ पर से भी एक स्क्वायर है। तो आप ईजी वे में अपने जीवन के तीसवें इकतीसवें वर्ष के बाद बना लोगे प्रॉपर्टी, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बना लोगे।
उसके बाद इनका थर्ड क्वेश्चन था कि गवर्नमेंट जॉब। तो देखो इतनी बड़ी सूर्य रेखा है ना, यही आपको सब कुछ दे रही है। इनके लाइफ में इनको सूर्य रेखा ने, सूर्य ने बहुत कुछ दिया, सूर्य माउंट और बुध माउंट कितना प्रबल, और साथ साथ सूर्य रेखा विद्या रेखा भी है। तो ये सूर्य रेखा यूँ ही नहीं बनती, इन्होंने काफ़ी मेहनत कर रहा कर रहे होंगे अपनी लाइफ को लेके, करियर को लेके। ये अर्ली एज में जॉब इंडिकेट करती है। तेईस चौबीस वर्ष की आयु में ऐसे इंसान कहा जाता है कि जॉब के साथ खिलवाड़ करते हैं, नॉर्मल स्तर के जॉब के साथ, मतलब इनको जॉब इनके हर एक स्टेज में इनको मिल सकता है, ठीक है। और गवर्नमेंट जॉब के लिए इनका हाथ वेल मुझे वेल कंडीशन में दिख रहा है इन गवर्नमेंट जॉब को लेकर, क्योंकि देखो भाग्य रेखा बहुत अच्छी इनके पाम पर है, जो कि जुपिटर के तरफ कहीं ना कहीं जा रही है। आप देखो अगर ठीक से तो ठीक है, यहाँ देखो, यहाँ से कुछ ऐसे ब्रांचेस है जो एकदम नहीं, ये जुपिटर तक नहीं जा रही है, सीधी जा रही है, बट इनकी भाग्य रेखा बहुत ही अच्छी इनके पाम पर है और एक हल्का सा इनके पाम पर आगे भी एक रेखा बढ़ी है, तो ये भाग्य रेखा डिनोट कर रही है कि इनको जॉब मिल सकता है, ठीक है। भाग्य रेखा में कोई दिक्कत नहीं है, भाग्य का साथ मिलेगा इनके जीवन के पचासवें वर्ष तक। और सूर्य रेखा भी इनके पाम पर प्रबल है, तो इसके अकॉर्डिंगली सिर्फ यही सूर्य रेखा कैपेबल है इनके लाइफ में जॉब देने को, क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ ग्रहों के स्ट्रेंथ को देखो तो इनकी जो उसके बाद जो ग्रह हैं, सूर्य बुध काफ़ी स्ट्रांग है, जुपिटर काफ़ी स्ट्रांग है जो गवर्नमेंट जॉब के योग कारक है, चंद्रमा ठीक ठाक मीडियम अवस्था में, मंगल काफ़ी स्ट्रांग है, तो इनको जॉब मिलेगा, नो डाउट मिलेगा। हाँ, तो दिक्कत आएंगी, दिक्कत इसलिए आएंगी क्योंकि इनकी जो आप फेट लाइन देखो तो फेट लाइन यहाँ पर से इस स्टेज में डार्क नहीं है, मतलब इनके जीवन के लगभग मान के चलो उनतीसवें वर्ष तक बहुत डार्क नहीं है, तो इनको भाग्य का थोड़ा सा दिक्कत झेलना पड़ सकता है। उसके बाद इनके तीसवें वर्ष से इनकी फेट लाइन काफ़ी अच्छी चली है और काफ़ी अच्छी डार्क भी है, तो इसके, इसका जो फल स्वरूप इनको इनके गवर्नमेंट जॉब के लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होगा ये फेट लाइन। <clears throat> और उसके बाद उसके बाद इनके पाम पे देखो तो मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, इनकी जीवन रेखा। इनकी जीवन रेखा में अगर आप ठीक से देखो तो इनकी अभी जो आयु चल रही है वो सत्ताईस वर्ष की आयु चल रही है, तो इनकी आयु लगभग यहाँ पर चल रही है, ये यहाँ पर, यहाँ पर आ जाइए आप, यहाँ पर इनकी एक आयु चल रही है अभी फ़िलहाल, ठीक है। तो ये यहाँ पर से हल्की सी एक रेखा जो निकली है, मैं दिखाता हूँ आपको। और देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ठीक है, आयु का जो प्रेडिक्शंस है ना वो हंड्रेड परसेंट राइट नहीं होता किसी भी पामिस्ट है, ये एक अंदाजन है, अंदाजन हम लोग कहते हैं। अब एक कंसेप्ट से आप समझो कि इंसान के पाम पे बहुत बड़ी जीवन रेखा है, ठीक है, तो उसकी आयु आप हंड्रेड वर्ष कैसे काउंट कर सकते हो? अगर वो इंसान सत्तर वर्ष में मर गया तो उसकी आयु सत्तर वर्ष की होगी ना, वो जीवन रेखा सत्तर वर्ष डिनोट कर रही होगी ना, तो इसलिए थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। लेकिन एक जो कॉमन चीज़ें हैं, जो कॉमन, जो कॉमनता रहती है, उसके अकॉर्डिंगली मैं आयु के प्रेडिक्शंस करता हूँ, और वो कहीं ना कहीं eighty percent, eighty five percent में सही होता है। अगर कुछ कभी मिस हो जाए तो इसके लिए माइंड मत करना, वो मैं भगवान नहीं इंसान ही हूँ यार, कि किसी की आयु की प्रेडिक्शंस कैसे कर सकता हूँ या कोई भी कैसे कर सकता है।
फिर यहाँ पर से इनकी जो एक लगभग है ना सत्ताईसवें अट्ठाईसवें वर्ष में एक लगभग इनकी प्रोग्रेस रेखा निकली है और ये लगभग कट है उनतीसवें वर्ष में, तो उनतीसवें वर्ष में कुछ दिक्कत हो सकता है इनको और आगे इनकी जीवन रेखा काफ़ी अच्छी चली है, ठीक है, जो इनको उसके बाद दिक्कत नहीं होगा। तो इस राहु लाइन का मैं रेमेडी दूंगा, इसे बहुत हद तक इनको रिलीफ मिलेगा। तो इनका जीवन, इनका पाम अच्छा है, ठीक है, इनका पाम मीडियम में है, काफ़ी अच्छा है। सूर्य रेखा इनको बहुत कुछ दे रही है इनके जीवन में, इनको जॉब भी दे देगी, इनको जॉब दी भी होगी सूर्य रेखा ने और आगे भी इनको सूर्य रेखा जॉब देगी। अब इनका तीसरा क्वेश्चन था, आय का जीवन कैसा रहा? आय का जीवन आपका बहुत ही अच्छा दिख रहा है मुझे, आपके लाइफ लाइन से बहुत अच्छा लाइफ लाइन है, भाग्य रेखा का भी साथ है, आपके लाइफ पर कोई विशेष कटवट नहीं है, तो जीवन एक मीडियम अवस्था में सुखता, सुख सुख भोगोगे आप, जीवन में एक ठहराव रहेगा, जीवन में एक अस्थिरता रहेगी, वो चीज़ आपके पाम से दिख रही है। अब इनके पाम के जनरल एनालिसिस की तरफ चलते हैं। इनकी देखो जुपिटर फिंगर बड़ी है, तो ये थोड़ी सी बड़ी हो जाए और यहाँ से दबाव जब आ जाए ना, तो ये फैमिली टेंशन दर्शाता है। ऐसे जातक को फैमिली टेंशन बहुत ही अच्छी क्वालिटी का देखने को मिला, मतलब सॉरी अच्छी क्वालिटी बोलने का मतलब है बहुत ही, मतलब वो फैमिली टेंशन से परेशान रहते हैं, पारिवारिक शांति उनको नहीं मिलती, ये प्रॉब्लम रहती है। और जुपिटर फिंगर अगर बड़ी हो जाए तो इंसान में धार्मिक भावना रहती है और साथ साथ फिलोसफिकल दार्शनिक सोच के होते हैं। ऐसे लोग को पता होता है परिवार की अहमियत, ऐसे लोग को इंसान की अहमियत पता होता है, ऐसे लोग ट्रस्ट वर्दी होता है, ऐसे लोग पर ट्रस्ट किया जा सकता है। फिर देखो सैटर्न फिंगर और जुपिटर फिंगर में हल्का सा बैंड है, तो ये धार्मिक आस्था रिप्रेजेंट कर रही है और सैटर्न फिंगर काफ़ी लंबी है तो इंसान काफ़ी लेबोरियस होता है। सूर्य फिंगर थोड़ी छोटी जा रही है, तो कभी कभार हिम्मत में कमी कर सकते हैं, अंदर से डर आ सकता है, अंदर से डराव मतलब डर सकते हैं, थोड़ी सी नहीं होता, एक हेजिटेशन रह सकती है, ये थोड़ी प्रॉब्लम है। और ये थोड़ा सा जो शन फिंगर है ये थोड़ा राइटिंग स्किल भी वीक करता है। सूर्य स्ट्रांग होने के बाद इंसान का जो राइटिंग होता है उसमें भी तेज़ होता है, वो राइटिंग जो होता है ना राइटिंग स्किल्स की मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, सूर्य एक प्रकाशमान ग्रह है, तेज़वान ग्रह है, तो ये कहीं ना कहीं आपके पर्सनैलिटी में किसी चीज़ में कमी करता है। और जब सूर्य फिंगर इतनी छोटी देखी जाए तो थोड़ा राइटिंग स्किल में दिक्कत होता है, इसलिए इंसान को राइटिंग स्किल के लिए थोड़ा मेहनत करना चाहिए। फिर देखो तो इनके पाम पे बुध, तो इनकी बुध जो है ये थोड़ी सी वीक जा रहा है, तो ये थोड़ा सा डिसीजंस मेकिंग में कमी करता है, लेकिन उसके साथ क्या कंडीशंस था कि बुध माउंट भी प्रबल नहीं, प्रबल नहीं होना चाहिए, तब ये ज़्यादा वर्स्ट फल देगा। लेकिन इनके पाम पे बुध फिंगर जो है वो छोटा है लेकिन माउंट काफ़ी अच्छे हैं, तो कम्युनिकेशन और लोगों को बातें समझाना और इससे पैसे कमाना बुद्धिमत्ता से, ये चीज़ें होंगी इनमें। लेकिन बुध फिंगर छोटा है तो डिसीजंस मेकिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, ओवर कॉन्फिडेंस कभी कभी हो सकते हैं। <clears throat> फिर देखो तो एक समझदारी की लूप इनके पाम पे दिख रही है मुझे, हल्की सी बुद्ध थोड़ी सी शॉर्ट जा रही है तो वही आ रही है, थोड़ी सी कभी कभार हड़बड़ाहट हिचकिचाहट आ सकती है, इंसान डिसीजंस ऐसे ले लेता है कभी कभार जो उनको नहीं लेना चाहिए, बाद में अफसोस करना पड़ सकता है। और ऐसे इंसान कभी कभी ना थोड़ा रूड भी हो जाते हैं, कभी कभी इतने गुस्सैल हो जाते हैं कि इनको मनाना थोड़ा मुश्किल हो जाए। फिर देखो तो इनके पाम पे जुपिटर, तो इनका जुपिटर माउंट मीडियम अवस्था में यहाँ से दबाव है तो थोड़ा पारिवारिक टेंशन रहेगी, लेकिन कुछ लाइनें बन रही हैं जो गुरु वलय का फॉर्मेशंस कर रही हैं, ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे लोग ये लाइफ में पैसे की मैनेजमेंट में अच्छे होता है, सिक्स सेंस अच्छी होती है ऐसे जातकों की। सेकंड थर्ड क्या होती है, ऐसे लोग भगवान पे आस्था रखने वाले इंसान होते हैं। फिर देखो तो इनके पाम पे सैटर्न, तो यहाँ दबाव है तो मेहनती होंगे, मेहनत के प्रति लोग काफ़ी सजग होते हैं, मेहनत करने के लिए दिन न रात कभी नहीं देखेंगे, तो मेहनती ऐसे जातक हमें हंड्रेड परसेंट होते हैं। उसके बाद सैटर्न माउंट यहाँ से उबार तो इनकी मेहनत का सेवेंटी परसेंट इनको फल इनके जरूर मिल जाएगा इनके जीवन में।
एक विद्या रेखा बनी जिसको लाइन ऑफ एजुकेशन भी कहते हैं, ये दर्शा रही है कि ऐसे इंसान पढ़ाई में काफ़ी अच्छे होते हैं, बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी होती है और चीज़ों को समझने में भी काफ़ी कैपेबल होता है, सामाजिक नॉलेज होती है। फिर एक पैतृक संपत्ति की तरफ से लाइन आ रही है तो ये कुछ नहीं कोई डार्क नहीं, तो इसका मुझे नहीं ये कन्फर्म है कि पैतृक संपत्ति का बहुत अच्छा साथ मिलेगा ही, लेकिन पैतृक संपत्ति कुछ होगी ज़रूर, ज़मीन जायदाद के खानदान से बिलोंग करते होंगे। फिर देखो तो इनके पाम पे एक अच्छी सूर्य रेखा इनके पाम पे मुझे दिख रही है, तो ये सूर्य रेखा इनको काफ़ी कैपेबल है अच्छे जॉब देने में, ये अर्ली लाइफ से जॉब इंडिकेट कर रही है और इनका अगर ये ट्राई करें तो जैसा पाम इनका है उसी हिसाब में एक मीडियम स्तर का जॉब अथॉरिटी पोस्ट पर ये ज़रूर जा सकते हैं अपने जीवन में। फिर देखो तो इनके पाम पे दो सन बुध का अमाउंट काफ़ी प्रबल है, तो कुछ लाइनें खड़ी लाइनें कम्युनिकेशन स्क्रीन इंडिकेट कर रही अच्छी है और सूर्य माउंट अगर बैलेंस अवस्था में रहे तो इंसान काफ़ी समझदार होता है। फिर देखो चंद्रमा मंगल भी इनका काफ़ी अच्छा है, तो ये एक एनर्जेटिक इंसान होंगे, एनर्जी से कोई कार्य करते होंगे और लॉजिकल बातें समझ में आती होगी। चंद्रमा मंगल स्ट्रांग होने के बाद जमीन जायदाद का भी सुख ऐसे जातकों को अच्छा खासा मिलता है। तो चंद्रमा थोड़ी वीक जा रही है, कभी कभार इनको डिप्रेशन में ला सकता है, ये कभी कभी अपने डिसीजन से ही चिंता में जा सकते हैं, अपने ही वजह से परेशानी में जा सकते हैं, अपने वजह से कुछ ऐसे इनके लाइफ में कांड हो जाए जिसकी वजह से इनको परेशानी आ सकती है। तो ये चंद्रमा थोड़ी सी डिप्रेसिव नेचर इंडिकेट कर रही है, थोड़ी सी इमेजिनेशन में कमी करवाएगा ये ऐसा चंद्रमा। फिर देखो इनके शुक्र काफ़ी स्ट्रांग है, तो इनको सामाजिक सुख, पैतृक सॉरी सामाजिक सुख, दाम्पत्य जीवन का सुख और जीवन में एक ठहराव रहेगा और लग्जरी का सुख और पर्सनालिटी अच्छी देगा शुक्र इनको, ये सब रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद देखो तो इनके शुक्र पे कुछ लाइनें बने, हल्की फुल्की वाइट की लाइन है, उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और कुछ मनी इंडिकेशंस की भी लाइन है, तो मूलतः इनका शुक्र इनको एट्टी परसेंट अच्छे फल देने के काबिल है। फिर कुछ लग्जरी की लाइनें बनी हुई हैं, तो ये लाइन दर्शा रहा है कैसे लोग को लग्जरी का सुख मिलता है इनके जीवन में। मंगल काफ़ी स्ट्रांग मुझे फील हुआ इनके पाम पर, तो एनर्जी बहुत अच्छी रहेगी, शरीर से स्ट्रांग रहेगा, जल्दी कोई हेल्थ इशूज़ नहीं आएगी। और अगर प्रशासनिक विभाग में जाएँ तो उनके लिए भी ये दरवाजे खुले हुए हैं, अगर ये प्रशासनिक जॉब विभाग के जॉब में जाएँ उसके लिए ट्राई करें तो वो भी जॉब होने के प्रबल चांसेस बनते हैं। फिर इनका थंब देखो तो फर्स्ट सेकंड दोनों स्ट्रॉन्ग, सेकंड थोड़ा कम मानसल है तो कभी कभी अपने सम्मान की रक्षा नहीं कर पाएंगे। डिजायर्स काफ़ी लंबे हैं इनके, तो ये कभी हिम्मत हारने वाले ऐसे इंसान नहीं होते। ऐसे लोग हमेशा हिम्मत से कार्य करते हैं और हिम्मत से ही करके ऐसे लोग के लाइफ में बस एक चीज़ बहुत अच्छी पाई जाती है, ऐसे लोग हिम्मती होते हैं। डिजायर्स की अच्छी लाइनें हैं, उम्मीद होगी जीवन से, कभी हार नहीं मानने वाले इंसान होंगे। अभी खराब समय तो क्या कल अच्छा आएगा, ऐसा सोच रखने वाले ऐसे लोग होते हैं। फर्स्ट बैलेंस कितना स्ट्रांग, तो ये इच्छा प्लस लॉजिकल दोनों होंगे, इच्छा प्लस तर्क शक्ति दोनों अच्छी होगी, इच्छा इतनी स्ट्रांग कि किसी को भी बीट कर दे। फिर देखो तो इनके पाम पे जीवन रेखा, तो जीवन रेखा में इंडिपेंडेंसी इनके लाइफ में अर्ली एज में आ गई, लगभग ट्वेंटी वर्ष के ईयर्स के अपने डिसीजन खुद से लेने लगे होंगे। फिर देखो तो इनके पाम पे लगभग इनकी जीवन रेखा बहुत अच्छी चली है, दीर्घायु है और लास्ट पीरियड में एक हल्की सी भी लूप की आकृति बनी हुई है जो कि इनको यात्राएं करवाएगा इनके जीवन में। और ये जो इनकी जीवन रेखा है ये काफ़ी स्ट्रांग है। और एक दिक्कत था इनके लाइफ में, लगभग ये एज थी बाईस तेईस वर्ष की, फिर एक हल्का सा दिक्कत था लगभग ये चौबीस वर्ष की एज में। फिर इनके लाइफ पर लगभग क्या कहते हैं ये प्रोग्रेस लाइन देखो ये सत्ताईस अट्ठाईस उनके वर्ष में है, फिर ये लगभग कटी है, लगभग उनतीस तीस वर्ष के आयु में कटी है और फिर आगे काफ़ी अच्छी चली है। एक बहुत अच्छी प्रोग्रेस लेखा इनके पाम पर, ये लगभग ये अड़तीस उनचालीस के राउंड है, ये काफ़ी इनको प्रोग्रेस देगी। फिर आगे चल के एक और रेखा है जो कि इनके लगभग चौवन में पचपन वर्ष के एज में है। तो ये काफ़ी अच्छे इंडिकेशन है इनके जीवन में, जो कि ये दो इंडिकेशंस काफ़ी तरक्की देंगे इनको। ये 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 मत समझना कि दिक्कत वाली बात है, ये ये इंसान को आगे बढ़ाएगी। ये रेखा जो है प्रोग्रेस रेखा है, ये ऑफसूट है, बहुत अच्छा ऑफसूट है, ये उच्च उच्च क्वालिटी का ऑफसूट है, मतलब एकदम जीवन रेखा चेंज कर दी, मतलब इनकी जीवन चेंज हो जाएगी पैंतीसवें से अड़तीसवें से लेकर उनचालीसवें वर्ष के बीच में, ये हंड्रेड परसेंट तय वाली बात है, पॉजिटिव चेंज। फिर एक लगभग इनकी बहुत अच्छी बड़ी प्रोग्रेस रेखा है जो कि इनके लगभग पचपन में बावन से पचपन वर्ष की आयु के अराउंड है, ठीक है। अब एज का एग्जैक्ट प्रेडिक्शंस देना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन एक सम, एक संभावना है, एक अंदाजन है, इस एज में इनको जरूर कामयाबी मिलेगी। फिर हार्ट लाइन माइंड रेखा काफ़ी बैलेंस ली हुई है, तो दिमाग काफ़ी संतुलित होंगे, लेकिन ये जो माइंड रेखा है ये थोड़ा कर्व ले ली चंद्र की तरफ, और चंद्र इनका मीडियम अवस्था में है तो ये बैलेंस्ड अच्छा नहीं बना पाया, तो कभी कभार इंसान बहुत गुस्सैल हो सकता है। चंद्र के पास जाने के बाद माइंड रेखा इंसान ज़्यादा सोचने लगता है, ज़्यादा पॉजिटिव हो सकता है हो सकता है ज़्यादा टेंशन लेने वाला इंसान हो सकता है, ज़्यादा कोई भी चीज़ को गहन मंथन करने वाला इंसान होता है हो सकता है, जो इनके लिए कभी कभार खराबी भी होता है। तो इनको ज़्यादा सोचने के लिए मैं इनको बोलूँगा आप ज़्यादा थिंक मत करो, चंद्रमा की तरफ आपकी माइंड रेखा जा रही है तो कोई भी चीज़ को आप ज़्यादा सोचोगे और जिसकी वजह से आपको टेंशन होंगी। हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है तो, और एक विष्णु योग बना हुआ तो रूटीन के पक्के होंगे इंसान, जो जुपिटर तक जा रही है रूटीन को फॉलो करने वाले होंगे। और हार्ट लाइन ना तो बहुत इमोशनल ना तो बहुत रूड, एक मध्यम स्तर की पर्सनैलिटी इनकी दिख रही है। अब इनके पाम पे देखो कुछ प्रॉपर्टी के योग, जैसे यहाँ एक ट्रायंगल बना, ये भी एक प्रॉपर्टी का, यहाँ से भी सूर्य वहीं से भी एक स्क्वायर बन रहा है, जो कि इनके लगभग इकतीसवें वर्ष का प्रॉपर्टी इंडिकेट कर रही है। और इनकी फेट लाइन जो है ना, इनकी फेट लाइन मुझे यहाँ पर से थोड़ी सी डिस्टर्ब दिखी, इनके लाइफ के लगभग इनके उनतीसवें एज तक वैसे कोई बहुत स्ट्रांग फेट लाइन नहीं है, लेकिन फेट लाइन है तो थोड़ा थोड़ा साथ मिलता होगा, इनके एक्सपेक्टेशंस के अनुसार इनको साथ नहीं मिलता होगा, ठीक है। लेकिन उसके बाद लगभग इनके इकतीसवें वर्ष के बाद से तीसवें वर्ष के बाद से इनको फेट लाइन का काफ़ी अच्छा साथ मिला, जो कि इनको काफ़ी साथ देगा। और आगे अभी यहाँ पर तो नहीं बनी है, पचासवें वर्ष में अगर बन जाए तो अच्छी बात है, लेकिन आगे कुछ हल्के हल्के इंडिकेशंस है तो हो सकता है मे भी चांसेस है बन भी जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस फेट लाइन पर इनके तीसवें वर्ष के बाद प्रॉपर्टी के भी इंडिकेशंस आ रहे हैं, जो प्रॉपर्टी बना पाएंगे। एक सूर्य माउंट पे भी है एक ट्रायंगल का इंडिकेशन, यहाँ भी एक ट्रायंगल, तो प्रॉपर्टी इंडिकेशंस है, आप बना पाओगे। तो इनका जो मेजर क्वेश्चन था, शादी विवाह का जीवन कैसा रहेगा, काफ़ी अच्छा आपके पाम से दिख रहा है, ठीक है। सेकेंडरी आगे जीवन भी अच्छा रहेगा, एक अच्छी उन्नति आपके जीवन में लगभग एक एज है, वो एक एज आ रही है यहाँ पर देख लो आप, ये एज लगभग आपकी आ रही है अड़तीस से चालीस वर्ष की आयु में, ये लगभग तिरपन से पचपन वर्ष की आयु में आपकी एज आ रही है तरक्की की, ठीक है, जो आप तरक्की करोगे। जीवन रेखा काफ़ी अच्छी है, हेल्दी जीवन बिताओगे, जीवन के सुख भोग को पाओगे। और ट्राई करो, प्रयास करो तो अधिकारी पोस्ट के लिए भी आपका पाम काफ़ी एलिजिबल है, थंब स्ट्रांग है, सूर्य रेखा पाम पर है और उसके बाद ग्रहों में स्ट्रेंथ है, तो आप बन सकते हो। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप हमसे पर्सनली परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा watsap number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लेकर उसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।